अस्सलाम वालेकुम, इस दुआ के साथ अल्लाह ताला हम सबके सामान में रखे। आजकल जी हर तरफ वायरल है जी yakhni pulao, yakhni pulao Farah Khan's का, लेकिन हम बनाने जा रहे हैं yakhni biryani, यानी कि हम उसी रेसिपी को दे रहे हैं थोड़ा ट्विस्ट। और जी सब लोग जी अन्य जिसको कहते ना शुरू हुए हुए हैं डिटो कॉपी करने की Farah Khan's pulao की, तो लेकिन हम लाए हैं ट्विस्ट, हम बना रहे हैं biryani, हम भी पाएंगे जिसमें आलू, हम भी इसको बनाएंगे कुकर में, लेकिन किस स्टेप्स में और किस तरह से बनाएंगे आपने इस रेसिपी को मिस नहीं करना। हम आपको इसमें बहुत से बिगनर्स को टिप्स एंड ट्रिक्स भी देने वाले हैं। पहले हमने चावल बॉयल करने के लिए शामिल कर दिए पानी में, और जब चावल जो से हैं वो आपने कितने बॉयल करने हैं biryani के लिहाज से आप देखिए कैसे फटक फटक करके ऊपर आ गए, और आठ मिनट तकरीबन लगते हैं, दस मिनट में फुली डन हो जाते हैं। आठ मिनट के बाद जी आप चावलों को ड्रेन कर लें। इसके बाद ये आप कुकर पकड़ें जी, आपने देखी होगी रेसिपी जी, फ़राह खान ने कुकर में बना दिया पुलाव। तो जी हमारा भी अल्लाह भला करें, हम भी बना रहे हैं कुकर में biryani. कैसे बना रहे हैं जी आप हमारे साथ रहे। हमने भी जी डाल दिया है इसमें ज़ीरा, ज़ीरा की जी एक अपनी खुशबू होती है, हमने चावल बॉयल करते हुए भी डाला था। अब हमने इसमें सुट डाल दिया है जी प्याज। अब जी हम इसको भुने छुनेंगे और इतना भुनेंगे कि ये हल्का हल्का लाइट लाइट सा ब्राउन हो जाए। आजकल बहुत गर्मी है तो जी बहुत प्याज हाड़ भूज लेंगे आप तो फिर उतनी ही बाद में जी गर्मी लगती है और हांडी की शक्ल भी काली काली हो जाती है। लें जी अब हम इसमें डालने लगे हैं लहसुन अदरक का पेस्ट। या जी आप इसको ग्रेट कर लें, कद्दूकश कर लें और वो भी डाल सकते हैं। या आपके पास अगर पेस्ट है बाज़ार का वो भी ताड़ी मर्जी जी जो मर्जी पाओ, बस लहसुन अदरक डाल दो। उसके बाद ही हमने chicken लिया और उसको हमने इसमें गर्म करके शामिल कर दिया। हमारा chicken जी पूरी डीफ्रॉस्ट नहीं हुआ था और मैं बहुत जल्दी जल्दी में बना रही थी क्योंकि उस दिन मुझे वो भी देर गई थी। तो फिर जी हमने कुछ नहीं देखा, हमने बस इसको अंदर डाला और इसकी बुनाई शुरू कर दी ताकि हमारा chicken ऊपर से अच्छे से गोल्डन गोल्डन हो जाए। उसके बाद ही हमने इसके अंदर पाँच छः टमाटर सुटे, साथ हमने हरी मिर्चें डाली और फिर जी हमने इसकी शुरू कर दी बुनाई। आप देखिएगा हमने इसमें पानी नहीं डालना किसी भी पॉइंट पे, लेकिन हमारी शानदार सी biryani तैयार होगी। चावल तो बॉयल हो चुके हैं, वो हम साइड पे रख देंगे। और फिर जी आप देखिए हमारी कितनी ही शानदार सी biryani तैयार होगी। क्या आपने Farah Khan's का स्पेशल yakhni pulao भुल भुला जाना और तुसी बनानी है जी यही वाली yakhni biryani। अब हमने जी गरम मसाला लेना है, दालचीनी, मोटी इलायची, छोटी इलायची और इसके अलावा हमने बादियान का फूल लिया था, काली मिर्ची ली थी, लौंग लिया था। जो इंसान भूल गया हो तो साइड पे कैप्शन में पढ़ लें। ये सारा जी खड़ा मसाला दिया था, उसके साथ हमने उसको पीस दिया था और हमने उसमें दड़ा मिर्च शामिल की थी। आ, उसने जी शामिल की थी कश्मीरी मिर्च। हमने कहा वो चीज़ डालें जो हर घर में ही हो, तो हमने जी दड़ा मिर्च डाली, उससे भी बहुत अच्छा स्पाइस आता है। इसके बाद ही हमने लाल मिर्चें अंदर शामिल की हैं और सूखा धनिया बहुत ताज़ा पाया है क्योंकि सूखे धनिए की अपनी ही एक खुशबू होती है। उसके बाद ही किसी भी ब्रांड का biryani मसाला इसके अंदर शामिल कर दी, क्योंकि पाकिस्तानियों की रूह को चैन नहीं आता जब टिपिकल biryani की खुशबू ना आए। और उसके बाद ही हमने भी आलू पकड़े दो और उनको काटा शाटा और उसके अंदर सूट दिया। अब आप देखिए हमने पानी नहीं डाला इसके अंदर, क्योंकि अब हमने भी डालना है इसमें ज़्यादा सा दही। और ये लें जी अब हमारा बहुत सा दही आ गया और उसका हमने टोल शोल दिया है इसके अंदर। और जी अब हमने क्या करना है, अब हमने ज़्यादा टाइम नहीं लगाना कि दही का पानी खुश्क हो जाए, क्योंकि हमने भी लगा देना है इसको प्रेशर। आलू जी थोड़े हमने बड़े साइज़ के काटे ताकि ये अंदर ही टैटू ना जाए। लेकिन एक टिप और ट्रिक और भी है, अगर खटास बहुत ज़्यादा हो जाए तो चीज़ बहुत जल्दी गलती नहीं। इस पॉइंट पे आके हमने थोड़ा सा इसमें नमक भी शामिल कर दिया और हमने चावलों में नमक अच्छा खासा डाल के उसको बॉयल किया था ताकि जब दोनों चीज़ें मिक्स हों तो जी वो एक स्पाइस लेवल अच्छा सा बन जाए। पाँच मिनट ही गुजरे हैं तो ये देखें जी हमारा कितना ही अच्छा chicken भी गलावट में आ गया, आलू भी सॉफ्ट हो गया। अब आपने कुछ नहीं करना, तेज़ इसको आंच करनी है और ताकि
ये जी chicken ki yakhni निकल आई थी। अब हम इसको तेज़ आंच करके मसाले में चेंज करते हैं।
जी वो ड्राई हो जाए और इसके ऊपर शूं शूं करके जी ऑयल आ जाए। हमने भी ऐसे किया। उसके साथ साथ हम तैयारी कर लेंगे अपनी वोक रखेंगे। ये भी एक अच्छी टिप एंड ट्रिक है, आप नमक मिर्चें चख चख के पागल हो जाते हैं जी, तेज़ हुआ करें। थोड़े से सादे चावल पकड़ें, उसके ऊपर मसाला डालें और दोनों को मिक्स करके खा के देख लें जी, वही एंड रिजल्ट बनेगा। तो ये भी हमने आपकी टेंशन टेंशन ख़त्म की कि जी तेज़ नमक रखना है और तेज़ मिर्चें कितनी रखनी है, आप मिक्स करके पहले ही खा लें। अभी हमने पहले इसी की ग्रेवी में से ऑयल निकाला और उसको नीचे लगा लिया और फिर उसके बाद जी हमने जिस तरह रेगुलर biryani को जी दम देते हैं उसी तरह इसको भी दम देना है। चावल शावल हमने डालते जाने हैं, साथ साथ एक एक लेयर में हमने अपना biryani, chicken, आलू और मसाला शामिल करके इसको खूब चस्के के साथ जी दम देना है। चावल जी हमारे जिसको कहते हैं नए वाले होते हैं वो थोड़े जी छोटे साइज़ के ही हैं, ज़्यादा लंबे लंबे नहीं। ये ना जी अब आप कहें ताड़े चावल ढीले हो गए हैं, टह गए। हमारे चावलों का जी साइज़ ये था और हमने ये अब शामिल कर दिया साइड पे येलो फूड कलर, क्योंकि इस बार जो हमारी पैरियों से चावल आए हैं उस आदमी ने हमारे साथ फ्रॉड कर दिया है, उसने हमें ज़्यादा ही छोटे छोटे वाले चावल भेज दिए हैं। और ये देखें जी हमारी भी biryani हो गई है यखनी तैयार, और क्या ही धमाकेदार तैयार हुई थी। हमने भी अपनी जी देगची चुकी, हमने कहा फ़राहान का कुकर बहुत स्पेशल है, ਸਾਡੀ भी देगची बड़ी स्पेशल है, ਅਸੀਂ भी इसी वोक में इसी कढ़ाई में बनाएंगे और जितने खुले बर्तन में चावल बने उतने मज़ेदार। अब आपने हमें कमेंट करके ज़रूर बताना है आपको हमारी yakhni biryani कैसी लगी। Stay tuned, Butt's Food and Fun.